अद्भुत, अविश्वसनीय, अचंभित, जहां पर आप देख रहे हैं कि नौकरियों का नामो निशान नहीं है, नौकरियां नाम मात्र आ रही हैं, वहीं पर एक ऐसा आयोग, एक ऐसा या आयोग जो 2022 से लेकर अगर 2024 तक देखें तो लगभग 4 लाख पदों पर वैकेंसी दे चुका है, 4 लाख पदों पर भर्ती निकाल चुका है। यह आयोग है बिहार शिक्षक भर्ती आयोग। आप देख रहे होंगे कि कहीं पर भी नौकरियां आ नहीं रही हैं और ये लोग एक-एक साल में दो-दो भर्तियां कंप्लीट कर रहे हैं, तीन-तीन भर्तियां कंप्लीट कर रहे हैं। तो आपको आज इस पूरे सेशन में, पूरे सेशन में आज आपको बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में पूरा बताएंगे। अभी 3 एग्जाम हुए हैं, टीआरई 1, टीआरई 2 और टीआरई 3। ठीक है, टीआरई 1 2022, टीआरई 2 भी 2022 और टीआरई 3 2023। ठीक है, समझ लेते हैं, थोड़ा पदों के बारे में बात कर लें, क्योंकि हमने ऐसा क्यों बोला कि इतने पद, 4 लाख लगभग पद केवल 3 साल के अंदर, 3 साल यानी 22, 23, 24, 3 साल के अंदर 4 लाख पदों पर भर्ती कंप्लीट हो चुकी है। 4 लाख बच्चे नौकरियां पा चुके हैं। जहां पर नौकरियां नहीं आ रही है वहां पर नौकरी मिलना बहुत बड़ी बात है। आओ देखते हैं सारी बात। देखिए, टीआरई 1 की अगर बात करें तो सबसे पहले बिहार शिक्षक भर्ती में 1,70,461 नौकरियां देखने को मिली थी। दोबारा टीआरई 2 में आपके पास छह हजार, उनहत्तर हजार सात सौ छह पद आए थे, फिर उसके बाद 1401 पद और ऐड किए गए, फिर लास्ट में 50,263 पद ऐड किए गए, यानी कुल नौकरियां हो जाती हैं बारह, एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ सत्तर, एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ सत्तर पदों पर भर्ती हुई थी 2022। ठीक है, अब इसके बाद टीआरई 3 में, टीआरई 3 में भी कम पद नहीं थे, 86,391 पद थे। यानी कुल अगर देखा जाए टीआरई 1, 2, 3 को मिला दिया जाए तो 3,78,222 नौकरियां बच्चों को मिल चुकी हैं। ठीक है, और इनका एक तो सबसे अच्छा है कि एक साल में दो-दो भर्तियां कंप्लीट करा लेते हैं, नौकरी पहुंचा देते हैं, ज्वाइनिंग लेटर दे देते हैं। ठीक है, आप सोच रहे होंगे सर जी ये पूरी भर्ती के बारे में डिटेल में बताइए, क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, सब कुछ क्या होना चाहिए। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक कट ऑफ के बारे में बताऊंगा तो आपकी आंखें खुल जाएंगी। क्यों आंखें खुल जाएंगी? जहां आप, अ, एसएससी के जमाने में नौ-, अ, तैयारी कर रहे हैं और कट ऑफ इतनी हाई जा रही है, इतना पढ़ाई करते हैं, इतना सब कुछ करते हैं, और जब आप ये डाटा देखेंगे, ये कट ऑफ देखेंगे तो आपकी आंखें खुली रह जाएंगी, कहोगे एग्जाम ही क्यों करा रहे हैं ये लोग, ऐसे ही नौकरी दे देनी चाहिए। आओ आपको मैं बता दूं, टीआरई 1 का जो परीक्षा हुआ था पूरा डिटेल में बहुत जल्दी से हम आपको एक बार पूरा का पूरा दिखा देंगे ब्रीफ में। देखो टीआरई 1 की परीक्षा हुई थी, इसमें पद थे 1,70,461, फॉर्म पड़े थे 4,67,000, रेशियो बन रहा है एक अनुपात दो पॉइंट सात तीन, इसका मतलब है लगभग 3 लोगों में एक नौकरी मिल जाएगी। 3 लोग अगर फॉर्म भर रहे हैं तो एक नौकरी पक्की है उसमें। ठीक है, कट ऑफ जनरल की देखो भैया 67 गई है और फीमेल की 57 गई है, 67 57 गई थी, किसमें, 120 में।
120 में कितनी? सड़सठ। चलो छोड़ो, टीआरई टू की बात करते हैं। एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ सत्तर पद आए हुए थे, जिसमें ग्यारह लाख बच्चों ने फॉर्म भरे थे, ठीक है। एक दस अनुपात नौ दशमलव पांच का रेशियो बनना है, यानी लगभग दस लोगों में एक नौकरी पक्की है। यहां से पता चला अच्छा नौकरी ऐसे मिल रही है, लोग ज्यादा इन्वॉल्व हो गए, ग्यारह लाख बच्चों के फॉर्म पड़ गए। तब भी आप कट ऑफ देखोगे ज्यादा कुछ खास नहीं, क्योंकि आप एसएससी की एसएससी जैसे एग्जामों को दे रहे हैं, तो आप थोड़ा ध्यान दीजिए। जनरल की नवासी, मैं मानता हूं इससे इसमें अच्छी कट ऑफ गई। जनरल की नवासी, एससी एसटी की उनतालीस। भाई इनसे परीक्षा क्यों करा रहे हो? एक सौ बीस नंबर, एक सौ बीस नंबर वाले थोड़ा एससी एसटी वाले ध्यान दो, तुम्हारे लिए नौकरी फ्री में रखी है, फिर भी ध्यान नहीं दे रहे हो। उनतालीस नंबर एक सौ बीस में यार अंधी मार के चले आओगे तो हो जाएगा बिना पढ़े, बिना पढ़े नौकरी। उनतालीस cut off. EBC BC EWS पचपन कट ऑफ। ये टीआरई टू की परीक्षा हो गई, एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ सत्तर नौकरियां भर चुकी हैं, मिल चुकी हैं बच्चों को। आज और टीआरई थ्री भी हुई। टीआरई थ्री में पद आए थे छियासी हजार तीन सौ इक्यानवे। अच्छा देख रहे हो लगातार साल साल बदलते जा रहा है और नौकरियां और बढ़ती जा रही हैं, ठीक है। फिर देखो छियासी हजार तीन सौ इक्यानवे पद आए, इसमें फॉर्म पड़े सात लाख तेईस हजार। भाई फॉर्म कम तो बच्चे भी कम हुए, ठीक है। अब यहां पर रेशियो बन रहा है एक अनुपात आठ दशमलव तीन छह, यानी नौ पर एक को मिल रही है नौकरी, नौ बच्चों में एक को कंफर्म है, ठीक है। कट ऑफ देख लो भाई जनरल की। अब भाई यहां पे कट ऑफ कम हो गई, वहां देखो टीआरई टू में जो कट ऑफ गई थी वो कितनी गई थी, छियासी गई थी, नवासी गई थी। अब इसके बाद टीआरई थ्री में कट ऑफ कम हो गई इक्यासी, और फीमेल की जनरल फीमेल की सत्तर, ईडब्ल्यूएस की मेल में चौहत्तर और फीमेल की तिरसठ, एससी एसटी की मेल में उनतालीस उनतालीस। लो भाई इनसे क्यों करा रहे हो। ईबीसी सड़सठ छप्पन, बीसी चौहत्तर छाछठ, मेल और फीमेल। तो ये सब पूरा आंकड़ा देख के एक बार मन में जरूर लग रहा होगा ये नौकरियां कैसे मिलेंगी, क्या है इसका सिलेबस, कैसे हमको पढ़ना है, क्या आपके पास तीन से चार पांच महीने में तैयारी हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। सब कुछ राहुल सर पूरा एक्सप्लेन से आपको बताएंगे, पूरा एक्सप्लेन करके आपको बताएंगे। यहां पर सबसे जो बड़े जो मुद्दे हैं, अच्छा टीआरई फोर की बात कर लेते हैं। मेरा जो मानना है अगर ऐसा चलता आ रहा है और अभी आपको यहां पर संभावित पद के बारे में भी पता हो गया होगा कि लगभग एक लाख सत्तर हजार वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी। अरे बाप, इतनी ज्यादा? यस, एक लाख सत्तर हजार नौकरियां आने वाली हैं टीआरई फोर में। संभावित फॉर्म, भाई फॉर्म कितने पड़ सकते हैं? दस से बारह लाख पड़ेंगे। ये बिल्कुल डाटा संभावित में चल रहा है, मैं मान के चल रहा हूं और मान के ही चलूंगा कि आप कितना कितना स्कोर अगर ले जाएं तो आपका काम हो जाएगा, वो भी मैं मान के बता दिया हूं। कुछ बच्चे इसमें टिप्पणी करेंगे कि सर पहले ही कट ऑफ बता दिया, कट ऑफ नहीं बेटा, ये सेफ स्कोर है जो आपको अभी से मोटिवेट करेगा कि भाई इतने नंबर की तैयारी हमको अभी से करनी है। क्लियर है? तो अभी आपको मैं बता दूं संभावित फॉर्म दस बारह लाख आप लेके चल रहे हो, ठीक है। तो संभावित रेशियो क्या बनेगा, एक दशमलव पांच छह का, यानी छह पे एक नौकरी पक्की हो रही है। रेशियो में तब भी जो सेफ स्कोर मैं लेके चल रहा हूं वो थोड़ा सा बढ़ा के ही चल रहा हूं कि भाई अगर जनरल में हो तो आप पचासी से नब्बे नंबर की तैयारी करो।
ठीक है, ईडब्ल्यूएस में हो तो 80 से 85 की तैयारी करो, रखो अपने आप को इस कैटेगरी में कि 80 से 85 नंबर मैं ला पा रहा हूं कि नहीं ला पा रहा हूं, नहीं ला पा रहा हूं तो कमी है, मुझे तैयारी करनी है। ठीक है, एससी एसटी में हो तो 50 से 55 का अपना रेशो बना के चलो, फिर बाद में नौकरी निकल जाएगी तो बाद में पछताने से क्या होगा, कुछ नहीं होगा, केवल रोना होगा आपको। ईबीसी की 70 से 75 अपना रखो टारगेट और बीसी वाले 75 से 80 टारगेट रखो। कैसे क्या सब कुछ बताएंगे, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या आपके पास योग्यता होनी चाहिए। ठीक है, अब आप ग्रेजुएशन है तो सोने पे सुहागा है। ग्रेजुएशन के साथ यहां पर बीएड, किन भर्ती में बीएड और किन भर्ती में आपसे डीएलएड यानी बीटीसी मांग रहे हैं, वो सब कुछ आपको राहुल सर बताएंगे। लेकिन उससे पहले यहां पर देख लो कैसे करें तैयारी, पूरा डिटेल में बता देंगे। क्या रहेगी सिलेबस, क्या रहेगा सिलेबस वो पूरा बताएंगे। सिक्स टू एट का सिलेबस, नाइन टू टेन का सिलेबस, प्राइमरी का सिलेबस, पीजीटी का सिलेबस, और ऐसे कौन से विद्यार्थी होंगे जो लगभग सारे एग्जाम दे सकते हैं। नाइन टू टेन का भी दे लेंगे, सिक्स टू एट का भी दे लेंगे, प्राइमरी का भी दे लेंगे, पीजीटी का, टीजीटी का भी दे लेंगे। क्यों? कहीं ना कहीं आपको पूरा जब कुछ सा, सारा नॉलेज होगा ना तो इससे आप अच्छे से परीक्षा निकाल सकते हो। इसमें नहीं होगा, इसमें होगा, इसमें नहीं होगा, इसमें होगा, मौका तो मिलेगा ना। अब बताते हैं सारा का सारा, राहुल सर आपको डिटेल में बताएंगे। पीआरटी से शुरू करेंगे। राहुल सर बच्चों को पूरा एक्सप्लेन दे दीजिए और कैसे तैयारी करनी है। और एक चीज हम बता दें राहुल सर के जाने से, मेरे जाने से पहले, कि हमारा एक बैच चल रहा है, अध्यापक बैच, जो वन टू फाइव प्राइमरी का है। ये बारह सौ निन्यानवे दिख रहे हैं। ये सर बता देना डिस्काउंट भी इसमें चल रहा है, जो डिस्काउंट बच्चों के लिए है, जो हम लोगों ने तैयार किया है डिस्काउंट, वो भी बता देना। ये सिक्स टू एट है, ये अध्यापक बैच सिक्स टू एट है। बेटा ये देखो पूरे के पूरे आपको यहां पर सब्जेक्ट दिए गए हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट की तैयारी कैसे होगी। पांच से छह क्लास पर डे आपको दी जाएंगी, समझ रहे हो, छह क्लास आपको पर डे दी जाएंगी और 50% डिस्काउंट चल रहा है। बारह सौ निन्यानवे का बैच यानी तेरह सौ का बैच आपको पता चल गया होगा छह सौ पचास का मिलेगा। वो कैसे मिलेगा सब कुछ राहुल सर बता देंगे, जल्दी से बता देना कहां पर मिलेगा। मैं एक बार, ये भी बैच है, ये वन टू फाइव प्राइमरी के लिए है। अच्छा, ये मिलेगा PHOENIX ACADEMY उन्नाव, हमारा एप्लीकेशन उसमें मिल जाएगा। राहुल सर सब बच्चों का पूरा का पूरा कंफ्यूजन दूर कर दीजिए, पूरा एक्सप्लेन कर दीजिए कि कैसे उनको तैयारी करनी चाहिए, क्या अभी से पूरा का पूरा इनका प्लान रहे कि सिलेक्शन हो। ठीक है जी।
तो बच्चों आप लोगों को अगर इस वैकेंसी में अपना नाम करना है तो आप लोग सभी लोग जानते हैं कि सबसे पहले तो आप लोग ये पूछेंगे कि नहीं सर हमारे पास में कौन-कौन से कागज होने चाहिए, क्या डॉक्यूमेंट हमारे पास होने चाहिए। तो अगर बेटा आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल होना चाहते हैं तो आपके पास में एक तो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए। अगर आपके पास में पोस्ट ग्रेजुएशन है यानी कि अगर आपके पास में मास्टर डिग्री है तो बहुत ही बढ़िया बात है। इसके साथ साथ में आपके पास में बच्चा बीएड होना चाहिए, बीएड की डिग्री होना चाहिए, बीएड की डिग्री होनी चाहिए, या फिर आपके पास में बेटा डीएलएड की डिग्री होनी चाहिए, डीएलएड की डिग्री होनी चाहिए। जो जिन बच्चों के पास में ये सारी डिग्रियां हैं वही बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इन सारी डिग्रियों के बाद भी ऐसी दो परीक्षाएं हैं जिनको आप क्वालिफाई किए हों तभी आप पेपर कर पाएंगे। या तो बेटा आप बिहार का जो टेट एग्जाम होता है, जिसे बी टेट के नाम से जाना जाता है, वो आप पात्रता परीक्षा पास किए हों, या फिर आप लोग जानते हैं सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सी टेट, जो हर वर्ष दो बार आता है बेटा, एक बार जुलाई में होता है, एक बार दिसंबर में होता है, तो वो सी टेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए। अब बात आती है कि सर कौन बीएड वाले लोग किस में फॉर्म भर सकते हैं, डीएलएड वाले लोग किस में फॉर्म भर सकते हैं। बेटा जिनके पास में डीएलएड डिग्री है, जिनके पास में डीएलएड डिग्री है वो बेटा याद रखिएगा आप लोग वन टू फाइव में, वन टू फाइव यानी कि जो प्राइमरी की वैकेंसी है उसमें आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं, भर सकते हैं। और जो बीएड वाले छात्र हैं बेटा वो आप लोग सिक्स टू एट में, नाइन टू टेन में, इलेवन टू ट्वेल्व में बेटा यानी कि किसी में भी फॉर्म भर सकते हैं, केवल और केवल प्राइमरी को छोड़कर। केवल और केवल किसको छोड़कर बेटा, प्राइमरी को छोड़कर, ठीक है। अगर आपके पास में ग्रेजुएशन है तो आप बेटा याद रखिएगा, ग्रेजुएशन अगर आपके पास में है तो आप टीजीटी का एग्जाम दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको कक्षा 11 से लेकर के कक्षा 12 तक का टीचर बनना है, यानी 11 और 12 का टीचर बनना है, तो आपके पास में बेटा मास्टर डिग्री यानी पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। ग्रेजुएशन होना चाहिए किसके लिए बेटा, पीजीटी के लिए, है ना, पीजीटी के लिए। तो याद रखिएगा अगर हमें पीजीटी के एग्जाम के लिए तैयारी करनी है तो हमारे पास में पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए, और अगर हमें टीजीटी के लिए तैयारी करनी है तो ग्रेजुएशन फिर बीएड हमारे पास होना चाहिए। प्राइमरी टीचर के लिए हमारे पास डीएलएड होना चाहिए बेटा, और बीटेट या सीटेट में कोई एक आपका एग्जाम क्वालिफाई हो। अब बात कर लेते हैं सिलेबस। सर सिलेबस क्या है इसका, तो बच्चे याद रखिएगा हम पहले बात कर लेते हैं पीआरटी की। पीआरटी में बेटा आप लोग जानते हैं टोटल क्वेश्चनों की संख्या कितनी होती है, डेढ़ सौ। चाहे पीआरटी हो, चाहे टीजीटी हो आपका, चाहे सिक्स टू टेन वाला हो, चाहे फर्स्ट ईयर इंटर का हो, सब में क्वेश्चनों की संख्या बराबर रहती है, डेढ़ सौ क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। सब सब में बेटा हर एक एग्जाम में 20 क्वेश्चन हिंदी के आते हैं और 10 क्वेश्चन इंग्लिश के आते हैं। लेकिन याद रखिएगा ये केवल और केवल क्वालिफाइंग है, यानी कि इन 30 में से केवल और केवल बच्चा 9 अंक लाने हैं। और सबसे अच्छी बात याद रखिएगा बच्चा, इस एग्जाम में निगेटिव मार्किंग नहीं होती, निगेटिव मार्किंग बेटा नहीं होती है, याद रखिएगा। यानी कि तुक्का लगाना अगर आप चाहते हैं तो बेफिक्र तुक्का लगा सकते हैं, यहां पर आपका कोई नंबर नहीं काटा जाता है, ठीक है। इसके बाद में जब आपके ये 30 हो जाएंगे, उसके बाद में आपका ये आपके सामने क्वेश्चन है जिसमें 70 क्वेश्चन आपके करीब सामान्य अध्ययन के बनते हैं, 5 क्वेश्चन आपके मैथ के आते हैं, 5 क्वेश्चन ही आपके रीजनिंग के आते हैं, 10 क्वेश्चन करीब आपके बिहार जीके के आते हैं। और इसमें ये आप देखेंगे तो ये टोटल क्वेश्चनों की संख्या बेटा कितनी बन रही है, 10 बीस और नब्बे बन रही है, ठीक है। नब्बे और तीस क्वेश्चन ये हो जाते हैं तो टोटल 120 क्वेश्चन हो जाते हैं। तीस क्वेश्चन याद रखिएगा, तीस क्वेश्चन जो होते हैं वो आपका जो स्टैटिक जीके, स्टैटिक जीके वाला पॉइंट होता है और इसके साथ साथ में करंट अफेयर्स, स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स। टोटल क्वेश्चनों की संख्या कितनी हो गई है, डेढ़ सौ आपके टोटल क्वेश्चन हो चुके हैं। अब मेन चीज आती है कि सर ये तो बात हो गई पीआरटी की, सर सिक्स टू एट में हम क्या करेंगे, तो सिक्स टू एट में हमें और कुछ नहीं करना है बेटा। जहां पर आपका ये जो ये जो सामान्य अध्ययन वाला, सामान्य अध्ययन का जो सत्तर क्वेश्चन है और आपके ये तीस क्वेश्चन जो स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स के हैं, यही यानी सत्तर तीस ये सौ क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट के पूछे जाएंगे जो आपका ग्रेजुएशन में आपका लास्ट ईयर में आपका सब्जेक्ट रहा होगा। किसी का बायो रहा होगा, कि, किसी का केमिस्ट्री रहा होगा, किसी का हिस्ट्री सब्जेक्ट रहा होगा, किसी का आर्ट रहा होगा, किसी का चाइल्ड एंड डेवलपमेंट रहा होगा, किसी का स्पेशल सब्जेक्ट रहा होगा। तो ये वो सारे सब्जेक्ट वहां पर पूछे जाएंगे। बाकी मैथ, रीजनिंग और बिहार जीके आपकी वही रहेगी, बीस क्वेश्चन हिंदी के वही रहेंगे, दस क्वेश्चन इंग्लिश के वही रहेंगे। अब हम आपको साथ साथ में ये भी बता देते हैं कि आप लोगों को बेटा कैसे तैयारी कराई जाएगी। टीआरई फोर पॉइंट जीरो शिक्षक भर्ती जो क्लास छह से आठ तक, अब वो बच्चे बोलेंगे कि सर हमारा ये सब्जेक्ट है, हमारा ये सब्जेक्ट है, तो बेटा आप यहां पर देख लीजिए तर्क शक्ति यानी रीजनिंग है, मैथ अगर आप मैथ का सब्जेक्ट है तो मैथ से हैं आप, अगर आपने इंग्लिश ले रखी है ग्रेजुएशन में तो आपको इंग्लिश पढ़ाई जाएगी, सामान्य जागरूकता, सामान्य अध्ययन वाला, सामाजिक अध्ययन बच्चा। इसके अलावा अगर आपके साइंस, साइंस में बेटा आप फिजिक्स से हैं, केमिस्ट्री से हैं या बायो से हैं, तीनों यहां पढ़ाई जाएंगी। अगर आपका हिंदी सब्जेक्ट है तो हिंदी भी है बेटा, भूगोल अगर आपका सब्जेक्ट है तो भूगोल है, पर्यावरण अध्ययन ईवीएस है आपका। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, इसका बिहार के टीचिंग एग्जाम में जिसने इस टॉपिक को नहीं पढ़ा है वो बच्चा पेपर नहीं निकाल सकता, क्योंकि यह कहा जाता है कि जो सत्तर क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं, सत्तर क्वेश्चन इसमें चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन केवल और केवल किसके आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के आते हैं। उसके बाद में सामाजिक विज्ञान, ये आपका टोटल क्या है आपका सिक्स टू एट जिन बच्चों को तैयारी करनी है उनके लिए अध्यापक बैच जूनियर सिक्स टू एट है बच्चा, बारह सौ निन्यानवे इसका प्राइस है। लेकिन आप जैसे ही इस पर बेटा एक कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे, वो आपका कूपन कोड है, जैसे ही यहां पर कूपन कोड लगाएंगे बेटा राम फिफ्टी, जैसे ही लगाएंगे राम, राम फिफ्टी, तो वैसे ही ये आपका कोर्स जो है बच्चा वो बारह सौ निन्यानवे से हटकर कितने में मिल जाएगा बेटा, छह सौ पचास रुपए में। कितने में बेटा, छह सौ पचास रुपए में ये आपको बैच मिल जाएगा। वहीं पर बात करें बच्चा प्राइमरी के बैच की बात करें तो ये देखिए आपके सामने प्राइमरी का बैच है, प्राइमरी वन टू फाइव अध्यापक बैच, विगत परीक्षाओं पर आधारित पाठ्यक्रम, यानी कि जो टीआरई फर्स्ट, टीआरई सेकंड जो हो चुके हैं, टीआरई थर्ड जो हो चुका, उनका भी प्रीवियस ईयर में जो जो क्वेश्चन हुए वो सारी चीजें, जिसमें आपको बेटा सब्जेक्ट में Bihar GK, math, English, GK GS और रीजनिंग आपको पढ़ाया जाएगा। प्रैक्टिस सेट वाइज पीडीएफ होंगे बेटा, कंप्लीट सिलेबस होगा, प्रीवियस ईयर का आपके एमसीक्यू आपको मिलने वाले हैं, प्रिंटेड पीडीएफ मिलने वाली है, हैंड रिटन नोट्स आपको मिलने वाले हैं। ये भी बैच कितने का है बच्चा, बारह सौ का है प्राइमरी वाला भी, इसमें भी बारह सौ निन्यानवे का नहीं मिलेगा। जैसे ही आप कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे बेटा, क्या राम फिफ्टी, क्या बेटा राम फिफ्टी कूपन कोड का जैसे ही इस्तेमाल करेंगे वैसे ही ये बैच भी आपका क्या हो जाएगा, छह सौ पचास रुपए में पड़ जाएगा। कितने में बेटा, छह सौ पचास रुपए में पड़ जाएगा। और ये सारी चीजें आपको कहां मिलने वाली हैं, तो ये सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं PHOENIX ACADEMY उन्नाव ऐप पर। जैसे ही इस पे जाएंगे, कोई भी दिक्कत आ रही है तो आपको कॉलिंग नंबर दिया गया है seven zero zero seven seven one two one zero eight, इस पे आप कॉल कर सकते हो, पूछ सकते हैं, है ना। जो आपकी ये लगातार वैकेंसी आ रही है, बस इन वैकेंसियों में हमें लगातार मेहनत करनी हो और इस बार अपना नाम ले लेना है, है ना, अपना पद निश्चित कर लेना है। सर आप लोगों को बताएंगे।
बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया राहुल सर ने, लेकिन आपको हम बता दें PHOENIX ACADEMY टीम अब शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में भी आ चुकी है और बेहतरीन तरीके से, अच्छे तरीके से हर सब्जेक्ट पे उस हर सब्जेक्ट का महारत टीचर, मतलब उसमें पारंगत होगा वो टीचर आपको अपना विषय पढ़ाएगा। ठीक है, लगभग छह से सात क्लासेस हमारी एप्लीकेशन पे चल रही हैं। आपके अगर जैसे आपका सब्जेक्ट है बिहार जीके, तो बिहार जीके के लिए अलग क्लास होगी, मैथ की अलग क्लास होगी, इंग्लिश की अलग क्लास होगी। पूरी आप ये समझो इतना सीक्वेंस से आप इतने अच्छे से कंप्लीट करने वाले हो। अगर आपके पास चार से पांच महीने का समय मिल जाता है तो यकीन मानिए आप परीक्षा में बहुत अच्छा कर ले जाओगे अगर हमारे साथ जुड़ रहे हो। ठीक है, PHOENIX ACADEMY कुछ नया कर रही है, शिक्षक भर्ती में आ गई और बहुत बेहतरीन तरीके से। यार अगर आप हमारी क्लासेस अगर कहीं देखते हो या मैथ्स पढ़ते हो या जीएस पढ़ते हो तो आपको पता होगा कि PHOENIX ACADEMY क्या है। ठीक है, तो सभी बच्चों को बताइएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम लोग इस पैटर्न पे आए हैं, यहां इस एग्जाम में आ, आ रहे हैं तो बहुत अच्छा करने वाले हैं। चलिए आप लोग शेयर करिएगा वीडियो को। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।